देव शायनी एकादशी सुर्योदै के पहले उठें एवं गंगाजल से स्नान करें भगवान विष्णू के मंदिर जाएं पीला रंग ज्ञान का प्रतीक माना जाता है एवं भगवान विष्णू से जुड़ा है इसलिए भगवान विश्नु को पीले रंग के वस्त्र चढ़ाएं भगवान विश्नु को पान के पत्ते चढ़ाएं विश्नु सहस्त्र नामम स्तोत्र का जाप करें भगवान विश्नु की आरती करें भक्त जन जो इस दिन उपवास रख रहे हैं वह केवल फलो का ही उपभोग करें ऐसी मान्यता है कि भक्त जन जो इस दिन उपवास रखते हैं उन्हें सुखी सम्रिद्ध जीवन का आशिरवात प्राप्त होता है आप सभी को देवशयनी एकादशी की हार्दिक शुपकामनाई